ये तो बेवजह अपनी पीठ थपथपाना है ना। सारे दलों ने समर्थन किया है कि महिलाओं के भावना से को जागृत करके राजनीतिक लाभ लेने के लिए आज इसको पारित कराया गया है।
नमस्कार, मैं कृपा शंकर, आप InsiderLive देख रहे हैं। आपको बताते थे कि बिहार सरकार के मंत्री विजय चौधरी ने साफ साफ कह दिया कि जिस तरीके से दो शर्त रखा गया है महिला आरक्षण को लेकर, उससे संदेह पैदा होता है। एक तरीके से उन्होंने कहा कि जनगणना और दूसरी शर्त है जो परिसीमन के बाद से ही ये नियम लागू होगा। तो कहीं ना कहीं उनका साफ साफ कहना है कि आखिर में ये कब लागू होगा। जनगणना को तो रोका नहीं जा सकता, लेकिन जिस तरीके से बिल आया है कहीं ना कहीं अब लागू होगा तो जनगणना के बाद ही लागू होगा। और साथ ही उन्होंने कहा जिस तरीके से बिल को लेकर के बीजेपी अपनी पीठ थपथपा रही, जबकि इसको लेकर के सब लोगों ने सपोर्ट किया। पहले सुनवाते हैं क्या कुछ कर रहे हैं विजय चौधरी।
इस संविधान संशोधन को महिला आरक्षण के लिए लागू करने से पहले दो शर्तें लगा दी गई हैं या दो पेच लगा दिए गए हैं। एक तो जनगणना का काम पूरा होना और उसके बाद परिसीमन का कार्य पूरा होना। और इन दोनों की प्रक्रिया इतनी विस्तृत और इतनी लंबी होती है कि केंद्र सरकार किसी समय अपनी सुविधानुसार इसका समय टाल सकती है। इसी के नाम पर जो जनगणना का, अब समझिए 2021 की जनगणना 23 खत्म हो रहा है, उन्होंने कह दिया है कि 24 के बाद होगा, यानी 25-26 कब होगा उसमें भी डेट नहीं बताया गया है। और एक तो वो हो जाएगा, तब फिर परिसीमन का कार्य होगा, पूरे देश में लोकसभा क्षेत्रों का परिसीमन होगा, वो कितना बड़ा काम होगा। और जब अगर आरक्षण अगर मनसा में दाएं बाएं होगी तो किसी समय किसी बात को लेकर टाला जा सकता है, जो भाई ये नहीं हो रहा है पूरा, वो नहीं हो रहा है पूरा, डिलिमिटेशन में कभी कभी मामला न्यायालय में भी फंस जाता है। तो इसलिए ये कहीं न कहीं संशय की स्थिति पैदा करता है। जो ये साफ नियत से महिलाओं के हित में उनको आरक्षण देने के लिए किया गया है कि महिलाओं के भावना से को जागृत करके राजनीतिक लाभ लेने के लिए आज इसको पारित कराया गया है। ये तो बेवजह अपनी पीठ थपथपाना है ना। सारे दलों ने समर्थन किया है और सच्चाई यही है कि ये सोच, ये आइडिया भी दूसरे दलों का रहा है। कांग्रेस के ज़माने से, यूपीए के ज़माने से आइडिया चला रहा है।
उस समय कुछ बाधाएं थी, कुछ लोगों को गलतफहमियां थी, इसलिए न ये न इनकी सोच है और न इसका कोई श्रेय। हाँ, इनके समय में पास हुआ, ये लोगों ने रुचि लिया, ये अच्छी बात है, हम लोगों ने स्वागत किया है उसका। इन्होंने इसको पास कराया, ये स्वागत की बात है, लेकिन इसको पब्लिक फोकस में या जनमानस में इसको लाने का श्रेय तो पूर्ववर्ती सरकारों को है। और कहे ना कि अगर तकनीकी रूप से इनको श्रेय लेने की जो बीमारी है वो अगर नहीं होती तो 2010 में जो राज्यसभा में पारित है विधेयक, वही लोकसभा में पारित करा देते, संविधान संशोधन हो जाता। लेकिन कहे ना, जो एक तो नारे जुमलेबाजी भी है, अब महिला आरक्षण विधेयक जो नाम सुन के सब समझ जाता, अब ये हो गया नारी शक्ति वंदन विधेयक। अब नारी शक्ति वंदना में क्या क्या चीज होती है, अब अलग अलग समझिएगा।
तो आपने सुना किस तरीके से बिहार सरकार के मंत्री हैं विजय चौधरी, साफ साफ कह दे जिस तरीके से ये लोग यानी बीजेपी के लोग अपनी पीठ थपथपाने में लगे हुए हैं महिला आरक्षण को लेकर के, जबकि इसका सपोर्ट तो सब लोगों ने किया। और उन्होंने कहा कि जिस तरीके से ये दो शर्त लाए हुए हैं उससे कहीं ना कहीं संदेह बना हुआ है कि आखिर में परिसीमन कब होगा और जनगणना कब होगा, उसके बाद से ये बिल लागू होगा। तो ऐसे ही तमाम अपडेट से बने रहने के लिए InsiderLive देखते रहे।